नमस्कार दोस्तों, Satpuriya Classes में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं UPPCL Tg2 2023 के एग्ज़ाम के बारे में। वैसे तो ये वैकेंसी 2022 में आई थी, लेकिन इस वैकेंसी को आयोग ने काफ़ी लेट कर दिया है। ज़्यादातर UPPCL की जो वैकेंसी होती है वो सिक्स मंथ में कंप्लीट कर ली जाती है, लेकिन ये वैकेंसी काफ़ी डिले हो चुकी है। तो आज इसके बारे में बात करेंगे। इसका एग्ज़ाम हो चुका है कंप्लीट सत्रह नवंबर को। इसके बारे में बात करेंगे, रिजल्ट कब आएगा, इसका आंसर की कब जारी होगी, तो आज इसके बारे में फुल डिटेल से हम बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करें इसमें टोटल अप्लाई, टोटल अप्लाई कितने कैंडिडेट ने फॉर्म किया है। एक लाख बासठ हज़ार स्टूडेंट ने फॉर्म को अप्लाई किया था और स्टूडेंट ने जो एग्ज़ाम दिया है वो है एक लाख अड़तीस लाख, एक लाख अड़तीस हज़ार। ये जो डाटा है ये UPPCL की साइट से आप ले सकते हैं, ये वहाँ से कलेक्ट किया है मैंने। अब यहाँ पे टोटल पोस्ट देखी जाए, टोटल पोस्ट 826 है इस बार, टोटल पोस्ट 826। लास्ट ईयर जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें टोटल पोस्ट 600 के आसपास थी, 608 के आसपास टोटल पोस्ट थी उसमें। तो इस बार जो टोटल पोस्ट है वो 826 है और जो लास्ट टाइम एग्ज़ाम दिया था कैंडिडेट ने वो एक लाख बारह हज़ार के आसपास एग्ज़ाम दिया था कैंडिडेट ने। इस बार एक लाख अड़तीस हज़ार ने एग्ज़ाम दिया है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे, इसकी फाइनल कट ऑफ कितनी रहने वाली है। चलिए फाइनल कट ऑफ के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम 2021 की बात करें, जो लास्ट ईयर वैकेंसी आई थी उसकी फाइनल कट ऑफ कितनी रही थी, यहाँ पे 608 वैकेंसी थी और जो फाइनल कट ऑफ रही थी यूआर जनरल कैंडिडेट की एक सौ उनचास, ओबीसी कैंडिडेट की एक सौ सैंतीस, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की एक सौ छब्बीस, एससी एक सौ उन्नीस और एसटी एक सौ, एस टी इकहत्तर। अब यहाँ पे अगर हम बात करें दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस में जो एग्ज़ाम हुआ है, यहाँ पे जो वैकेंसी है 826 वैकेंसी है, जबकि यहाँ पे 608 वैकेंसी थी। तो इस बार जो कट ऑफ रहेगी, फाइनल फाइनल कट ऑफ जो रहेगी वो 155, जनरल कैंडिडेट की जो कट ऑफ रहेगी 155 प्लस, ओबीसी कैंडिडेट की जो कट ऑफ रहेगी 145 प्लस, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की जो कट ऑफ रहेगी 132 प्लस, एससी कैंडिडेट की जो कट ऑफ रहेगी 128 प्लस और एसटी कैंडिडेट की जो कट ऑफ रहने वाली है वो 80 प्लस रहने वाली है। क्योंकि इस बार जो एग्ज़ाम है वो ज़्यादा बच्चों ने दिया है और पिछले वाला जो एग्ज़ाम था उसमें वैकेंसी भी कम थी और वो कम बच्चों ने एग्ज़ाम को दिया था। अगर हम रिज़ल्ट की बात करते हैं, रिज़ल्ट और आंसर की के बारे में बात करते हैं, तो आंसर की, आंसर की इसकी 25 तारीख से पहले जारी कर दी जाएगी। हो सकता है दो या तीन दिन में इसकी जारी हो जाए। और रिजल्ट, रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट इसका जनवरी के फर्स्ट वीक में जारी होगा, क्योंकि ये वैकेंसी काफ़ी डिले हो रही है तो इसलिए इस वैकेंसी में टाइम लग रहा है। तो इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा वो जनवरी के फर्स्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा।